ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। Sidhu ਦੇ ਚਾਹਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ।
जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर सामने आई है sidhu moosewala जी का हत्यारा मास्टरमाइंड गोल्डी और Lawrence Bishnoi को लेकर, उसके जेल के अंदर से मिले interview को लेकर, जो कि अपने आप में पूरे पंजाब में इस वक्त जो है हाहाकार मचा दिया है। खास तौर पे इस खबर ने इस वक्त जो है मूसा पिंड में हाहाकार मचा दिया है। Sidhu के पिता Balkar Singh जी ने ऐसी बात कह डाली है, इस वक्त चौंका देने वाली बात कही है, जो अपने आप में आपकी रूह कांप जाएगी सुनकर। क्या कुछ है अपडेट बताएंगे इस वीडियो के अंदर, वो वीडियो सुनवाएंगे sidhu moosewala जी के पिता Balkar Singh जी को लेकर आखिरकार 19 मार्च को ऐसा क्या कहने वाले हैं, वो ऐसा क्या करने वाले हैं और रातों रात क्या उन्होंने फैसला लिया है। एक एक खबर जो है, एक एक बात जो है इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे। चैनल पर नए हैं जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ताकि पल पल की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आपको बता दें इस वक्त जो है देवता स्वरूप sidhu moosewala जी को लेकर खबर जो है सामने आई है। हत्याकार मास्टरमाइंड गैंगस्टर Lawrence Bishnoi ने जेल के अंदर से जो नया interview दिया है, इससे पंजाब पुलिस के उन दावों की पोल खुल गई है जिसमें दावा किया गया था कि लॉरेंस का interview पंजाब की ए, किसी जेल में नहीं बल्कि कहीं बाहर से जो है ये interview लिया गया है, लेकिन उसकी पोल पट्टी जो है अब सामने आई है। दरअसल जेल के अंदर से नए interview में लॉरेंस उसी ऑरेंज टी शर्ट और लुक में नजर आया जिसकी फोटो खुद पंजाब के डीजीपी गौरव यादव ने 16 मार्च को चंडीगढ़ में मीडिया के सामने जो है रखी थी, जारी की थी। डीजीपी ने दावा यह भी किया था कि लॉरेंस की ये फोटो 16 मार्च को ही भटिंडा जेल से ली गई है, जिसमें कि आप गौर से देखें तो इस तस्वीर में जो है छोटे बालों और ट्रिम दाढ़ी में नजर आ रहा है गैंगस्टर लॉरेंस, और खुद मना की जेल में उसे आराम से मोबाइल मिल जाता है। इस interview में साफ तौर पे यह खुलासा किया था Lawrence Bishnoi ने खुद ने। वहीं आपको बता दें interview में लॉरेंस बेखौफ होकर हंसते हुए बातचीत करते हुए जो है नजर आ रहा था। इतना ही नहीं, sidhu moosewala जी का हत्यारा मास्टरमाइंड हंसते हंसते उसने जेल में interview के दौरान जो है अपनी बैरक भी दिखाई थी। इतना ही नहीं, आपको बता दें इस बार लॉरेंस ने विरोधी गैंगस्टर जग्गू भगवानपुरिया के साथ शुरू हुई दुश्मनी पर भी बात की, Salman Khan को दी गई धमकी पर भी बात की। इतना ही नहीं, 14 मार्च को पहला interview आने के बाद डीजीपी ने यह दावा किया था कि लॉरेंस ने उसमें जग्गू के साथ शुरू हुई विवाद की बात नहीं की, इसलिए उसका ये interview पुराना interview है। नए interview से इन दावों की हकीकत सामने आ गई है दोस्तों। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पहला इस तरह का कोई वीडियो जो है Lawrence Bishnoi का सामने नहीं आया। इस interview में लॉरेंस ने साफ तौर पे ये बातें भी कही है कि मैं अपना पक्ष रखना चाहता था और इसीलिए interview जो है मैं देना भी चाहता था, मेरी बातें कोई सुन नहीं रहा था, इसीलिए एंकर से जो है Lawrence Bishnoi ने यह साफ तौर पे कहा कि मैं आपको सबसे ऊपर रखता हूं और कोई एंकर जो है मेरी बात नहीं सुनना चाहता था, और इसीलिए जो है Goldy Brar ने संपर्क किया इनसे और जो एंकर हैं इसके अंदर, उन्होंने साफ तौर पे जो है लॉरेंस से कई सारे सवाल किए, जिसमें सिद्धू मूसेवाला जी से लेकर Salman Khan तक को दी गई धमकी को लेकर सारे खुलासे जो है लॉरेंस ने किए। और इस दौरान ये interview सुनने के बाद Sidhu के पिता Balkar Singh जी ने क्या ठाना है, क्या फैसला लिया है, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। दरअसल कल 19 मार्च को जो है बरसी करेंगे Sidhu के पिता Balkar Singh जी सिद्धू मूसेवाला जी की आत्मा की शांति के लिए। वहीं आपको बता दें, पंजाबी गायक देवता स्वरूप सिद्धू मूसेवाला जी की पहली बरसी रविवार को मानसा की दान मंडी में मनाई जाएगी। मूसेवाला जी के पिता Balkar Singh जी ने लोगों से अपील की है कि भारी संख्या में और समय पर पहुंचे लोग बरसी पर लोगों को आने से रोकने के लिए माहौल जो है बनाया जा रहा है। इस वक्त अमृतपाल सिंह के खिलाफ हुई कार्रवाई भी इसी का एक हिस्सा है, ताकि सिद्धू मूसेवाला जी को जस्टिस ना मिल सके। वहीं आगे आपको बता दें, आगे Balkar Singh जी ने यह भी कहा कि पंजाब में बन रहे माहौल के पीछे का कारण सिद्धू मूसेवाले जी की बरसी पर पहुंचने वाले एकत्रित होने वाले लोगों पर रोक लगाना है। इसी वजह से ये जो interview जारी किया गया है Lawrence Bishnoi के द्वारा, उन्होंने आगे ये भी कहा कि सिद्धू मूसेवाले जी के चाहने वाले से अपील है कि जिस तरह पंजाब का माहौल बना हुआ है, Sidhu की बरसी पर होने वाले एकत्रित इकट्ठे होने को रोकने की कोशिश की जा रही है। मैं सभी को पंजाब में भाईचारा बनाने की अपील करता करता हूं। इसके साथ ही हाथ जोड़कर Sidhu के पिता ने यह कहा कि 19 मार्च को पहुंचने की पूरी कोशिश करें Sidhu के फैंस। पहुंचने का समय बरसी की जगह जो है सिद्धू मूसेवाले जी की, वो आप स्क्रीनशॉट स्क्रीन के ऊपर ठीक आप देख सकते हैं, यहीं पर आपको पहुंचना है अगर आप सिद्धू मूसेवाले जी के सच्चे फैन हैं तो। 19 मार्च को लेकर Sidhu के पिता Balkar Singh जी ने अपील करने से पहले उन्होंने कहा कि गैंगस्टर Lawrence Bishnoi के हुए interview को भी साजिश करार जो है कह चुके हैं Sidhu के पिता Balkar Singh जी ने सिद्धू मूसेवाले जी के कॉलेज में interview के दौरान कहा था कि Sidhu की बरसी पास आ रही है, ऐसे में लॉरेंस का interview एक साजिश के तहत किया गया जिसमें एक गुंडे को हीरो बनाया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ इंटरनेट पर ऐसे वीडियोस अपलोड अपलोड की जा रही है जो कि मेरे श्रवण पुत्र सिद्धू मूसेवाले के खिलाफ है। वेल दोस्तों, हम भी सिद्धू मूसेवाले जी के पिता और परिवार की तरफ से उनकी तरह ही जो है हम भी अपील करना चाहेंगे हाथ जोड़कर कि आप सिद्धू मूसेवाले जी के सच्चे सच्चे फैन हैं और उन्हें जस्टिस दिलाना चाहते हैं तो 19 मार्च को जो एड्रेस मैंने मेंशन किया है स्क्रीन के ऊपर, जो कि आपने पहले देखा, वहां पर जरूर पहुंचे और सिद्धू मूसेवाले जी के परिवार, सिद्धू मूसेवाले जी के पिता और माता का साथ दे, क्योंकि वो बहुत बड़ा फैसला और निर्णय सुनाने वाले हैं अपना अब इस 19 मार्च को, यानी कि कल के दिन अपने बेटे के बरसी पर। वेल, क्या कहना चाहेंगे आप Lawrence Bishnoi के नए interview को लेकर? आपने सुना है कि नहीं? नहीं सुना है तो जरूर एंड स्क्रीन पर वीडियो है, जरूर सुनिए, पूरा का पूरा interview इसमें मेंशन है। साथ ही हर लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। Sidhu ਦੇ ਚਾਹਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, Sidhu ਦੀ ਬਰਸੀ ਤੇ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਇਕੱਠ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਭਾਈਚਾਰਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਪੀਸਫੁਲੀ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ।
ਧੰਨਵਾਦ।